Biit Computer Education में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि अगर आप हिंदी में टाइपिंग करते हैं तो हिंदी में टाइपिंग करने के लिए आप कौन से फ़ॉन्ट का प्रयोग करेंगे। ज़्यादातर लोग जो है अपने हिंदी फ़ॉन्ट के प्रयोग के लिए हिंदी फ़ॉन्ट में कृतिदेव का इस्तेमाल करते हैं। आज इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि हिंदी फ़ॉन्ट को कैसे डाउनलोड करेंगे, यानी Krutidev Font को कैसे डाउनलोड करेंगे, आज इस वीडियो में हम यही बताने वाले हैं। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपने कंप्यूटर में क्रोम ब्राउज़र को हम ओपन कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया है और उसके बाद यहाँ पर हम एड्रेस बार पर Krutidev Font Download टाइप करेंगे। जैसे यहाँ पर टाइप करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर नीचे कुछ लिंक आपको दिखाई पड़ेंगे। आप कोई भी लिंक पे क्लिक कर सकते हैं, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन अगर आप प्रॉपर अच्छे से फ़ॉन्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो डाउनलोड ऑल Krutidev Font पर क्लिक करेंगे यहाँ पर, यानी इस वाले लिंक पर क्लिक कर देंगे। पेज यहाँ पर दिखाई पड़ेगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कृतिदेव 10 यहाँ पर आपको दिख रहा है। यदि आपको यहाँ पर इस तरीके का नहीं दिख रहा है तो हो सकता है यहाँ पर इस तरीके का दिखाई पड़े। देख सकते हैं कि इस तरह का हो सकता है आपको दिख रहा हो और उसकी स्टाइल यहाँ पर आपको ऐसे ही दिखेगी। अभी हम दोनों में आपको अंतर बताएंगे कि ये इसको अपने कंप्यूटर में कैसे लेके आएंगे और उसके बाद कृतिदेव को कैसे लेके आएंगे। तो आप यहाँ से क्या करेंगे, एक एक फ़ॉन्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी देखिए हम देवलेस को यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं, जबकि ये भी Krutidev Font ही है। लेकिन अगर आप कृतिदेव को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप Krutidev Font पर क्लिक करेंगे। तो जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके का फ़ॉन्ट दिखाई पड़ेगा। अगर आप एक एक फ़ॉन्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, एक एक करके डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको डाउनलोड, ये जो डाउनलोड का भाग दिखाई पड़ रहा है यहाँ पर आप डाउनलोड देख सकते हैं। ये देखिए इस तरीके का यहाँ पे फ़ॉन्ट डाउनलोड हो जाएगा। लेकिन अगर आप इन सभी फ़ॉन्ट को एक साथ डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसके लिए आप नीचे थोड़ा जाएंगे, यहाँ पर डाउनलोड ऑल फ़ॉन्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपका डाउनलोड जो है स्टार्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे Krutidev Font जो है जिप फाइल में डाउनलोड हो रहा है। अगर आपके पास विनरार नाम का सॉफ्टवेयर है तो आप इसको वहाँ से ओपन कर सकते हैं। अगर नहीं भी है तो भी हम आपको बताते हैं कि कैसे इसको हम कंप्यूटर में इंस्टॉल करेंगे। अगर आपकी इंटरनेट की स्पीड अच्छी है तो ये तुरंत डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद यहाँ पर इस तरीका आपको आइकन दिखाई पड़ेगा। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो अपने फोल्डर में डायरेक्ट पहुँच जाएंगे। उसके बाद इस तरीके का यहाँ पर आपको आइकन दिखाई पड़ेगा। ये अभी विनरार में है।
आप क्या करेंगे, इस फाइल को जैसे ही डाउनलोड हो जाएंगे इस पर हम डबल क्लिक कर देंगे। जैसे ही डबल क्लिक करेंगे कृतिदेव नाम का एक फोल्डर आ गया है और इसको ओपन करेंगे। यहाँ पर आपके सामने बहुत ढेर सारी जो है फाइलें शो होंगी। अब इन फाइलों को करना क्या है, आपको इन फाइलों को कंट्रोल के साथ ए से सेलेक्ट कर लेना है। कंट्रोल ए से सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल सी से कॉपी करेंगे। अगर आपने विनरार का इस्तेमाल किया है तो यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर एग्जैक्ट are पे क्लिक कर देंगे और उसके बाद कंट्रोल सी का प्रयोग करेंगे। जैसे ही कंट्रोल सी का प्रयोग करेंगे आप, उसके बाद आपको अपने कंप्यूटर में कंट्रोल पैनल पे जाना है। यहाँ से फॉन्ट वाला जो आइकन है वहाँ पर आपको जाना है। उसके बाद राइट क्लिक करना है और यहाँ से पेस्ट कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से आपके कंप्यूटर में Krutidev Font इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। इतना कंप्लीट होने के बाद अब आप अपने कंप्यूटर में कृतिदेव कैसे स्टार्ट करेंगे, चलिए हम ये बताते हैं। तो यहाँ से इस विंडो को क्लोज़ कर देंगे। क्लोज़ करने के बाद आप अपने कंप्यूटर में नोटपैड या वर्डपैड या Ms Word कोई भी प्रोग्राम खोलेंगे। प्रोग्राम खोलने के बाद यहाँ पर आपको अपने फॉर्मेट वाले में जाना है, यानी यहाँ पर फॉर्मेट में जाना है और यहाँ पे फॉन्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से अगर आपने कृतिदेव इंस्टॉल किया है तो यहाँ पर कृतिदेव यानी K R U T I type करेंगे, वैसे यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई पड़ेगा। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे बस आपके सामने यहाँ पे इसका सैंपल दिखाई पड़ेगा। अपने फॉन्ट का साइज़ को यहाँ से बड़ा कर लेंगे और ओके करेंगे। अब आप इसको चेक करना चाहते हैं तो कीबोर्ड पर फिंगर रखेंगे एस डी एफ जी पर, एस डी, ये देखिए, तो यहाँ पर जैसे ही आप टाइप करेंगे तो इस तरह का यहाँ पर आपको फॉन्ट दिखाई पड़ेगा। अगर आपने गलती से देवलेस फॉन्ट को इंस्टॉल कर लिया है तो इसके लिए आपको फॉर्मेट पे जाना है, फॉन्ट पे जाना है और यहाँ पर टाइप करना है देवलेस फॉन्ट। यहाँ पे देवलेस करेंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे और ओके पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं आपको जैसे कृतिदेव टाइप करते हैं उसी प्रकार यहाँ से भी आपको टाइप करना है फॉन्ट को। तो इस तरह से आप अपने कंप्यूटर में इस Krutidev Font को एक्टिवेट कर सकते हैं और अपने काम को पूरा कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, आपके हिंदी टाइपिंग के लिए आपके पास एक टाइपिंग की बुक हो या आपने बहुत अच्छी ट्रेनिंग ले हो तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। आशा है ये जानकारी आप सभी को बहुत अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो कृपया इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।